हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-06 का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक का सीरीज करने जा रहे हैं, जिसके अंदर में 15 से 20 टॉपिक्स आते हैं और उन सभी टॉपिक्स को लास्ट 10 साल के क्वेश्चन पेपर में से लिया गया है। जिसके अंदर में आज हम टॉपिक नंबर 2 को शुरुआत करने जा रहे हैं और आज का हमारा टॉपिक है ग्रामीण समाज का इतिहास। ग्रामीण समाज का इतिहास किस प्रकार का होता है उसके बारे में बात करेंगे। कई बार ये क्वेश्चन को थोड़ा घुमाकर पूछ लिया जाता है, जिसके अंदर में आ जाता है कि मध्ययुगीन भारतीय समाज का स्वरूप को बताइए। ठीक है, तो क्वेश्चन कुछ भी चेंज हो तो उसके अंदर में हमें पता होना चाहिए क्या लिखना है आंसर। ठीक है, ग्रामीण समाज का इतिहास, ग्रामीण समाज किस प्रकार का होता था, किस इतिहासकार ने क्या बोला ग्रामीण समाज को लेकर, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। इंपॉर्टेंट टॉपिक है, अक्सर Exam में पूछा भी जाता है। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे कई सारे इतिहासकारों के नाम आएंगे, तो आपको थोड़ा सा नाम याद रखना है और किसने क्या बोला, किसने क्या टिप्पणी करी, थोड़ा बहुत आपको वो रफली याद रखना है। सबसे पहले जो यहाँ पे इतिहासकार के तौर पे आते हैं अलबरूनी आते हैं। ठीक है, अलबरूनी, अलबरूनी बोलते हैं कि जो भारतीय जो ग्रामीण व्यवस्था थी, ठीक है, जो वो अत्यधिक रूढ़िवादी थी। ठीक है, रूढ़िवादी मानते थे उसे। ठीक है, अपरिवर्तनशील मानते थे कि वो परिवर्तन नहीं हो रहा था उसके अंदर में, रूढ़िवादी था, पुरानी विचारधाराओं के ऊपर में बेस्ड था, ये मानकर चलते हैं अलबरूनी। ठीक है, साथ साथ में वहाँ पे उसके बाद आते हैं कार्ल मार्क्स आते हैं। कार्ल मार्क्स भी कुछ भारतीय व्यवस्था को लेकर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, तो यहाँ पे हम बात करें कार्ल मार्क्स का, तो कार्ल मार्क्स कहते हैं कि मध्ययुगीन भारतीय समाज, जो बीच मिडाइवल पीरियड का जो पूरा भारतीय समाज था, इंडियन सोसाइटी थी, ठीक है, वो अपरिवर्तनशील थी और स्थिर समाज माना गया। ठीक है, वो मानते थे कि अपरिवर्तनशील है, जहाँ पे परिवर्तन नहीं हो रहा है और स्थिर है, वो फिक्स एक जगह स्टेबिलिटी है उसके अंदर में, ये मानकर चलते थे कार्ल मार्क्स। आगे चलते हैं हम उसके बाद तो फर्नाड करके एक और इतिहासकार आते हैं। ठीक है, फर्नाड, ठीक है, फर्नाड क्या कहते हैं, कहते हैं कि भारतीय गांवों के आत्मनिर्भरता की जो स्थिति थी, जो लोग कह रहे हैं या फिर अलग अलग विचारक आए, उन्होंने कहा कि वो आत्मनिर्भर है, वो स्थिर है, ये सब क्या है, अपवाद है, वो सब झूठ है, उन्होंने ये मानकर चला, ये सारे मिथ्य है, ये मानकर चला फर्नाड ने। फर्नाड भी एक इतिहासकार थे, उन्होंने ये बोला। उनका कहना था कि ग्रामीण समुदाय बाहरी दुनिया से बंधा हुआ था, जो ग्रामीण समुदाय का बाहरी दुनिया से संबंध था वो बाजारों के माध्यम से ही ओनली था। ठीक है, किसी और प्रकार का संबंध नहीं बनता है। आप आज के समय में भी अगर ग्रामीण समाज के अंदर में जाते हो तो नॉर्मली क्या हुआ बाहर सोसाइटी के अंदर में, ठीक है, आज तो विकसित हो चुके हैं तो टीवी एलईडी सब कुछ आपके घर में है, फ़ोन है, net है, तो पता चल जाता है। पर नॉर्मली क्या होता था कि जब व्यक्ति बाजार जाता था तब वहाँ पे बाजार के अंदर में ही नई खबरें मिलती थी कि आज ऐसा हुआ। ठीक है, तो ये माना जाता है फर्नाड के द्वारा कि जो ग्रामीण समुदाय है वो बाहरी दुनिया से संबंध बाजारों के माध्यम से ही रखता है कि क्या हुआ, क्या नहीं हुआ, क्या चल रहा है, क्या नहीं चल रहा है, वो अपडेट सारा बाजारों के माध्यम से मिलता है। ये फर्नाड का मानना था। यहाँ पे एक और इतिहासकार आते हैं इरफान हबीब करके। ठीक है, इरफान हबीब क्या कहते हैं, इरफान हबीब का कहना था कि कार्ल मार्क्स की जो तर्क थे कि भाई ये अपरिवर्तनशील है, ये स्थिर समाज है, उसको चुनौती देते हैं, कहते हैं नहीं ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है, उसको मानने से इनकार करते हैं। साथ साथ में इरफान हबीब यहाँ पे ये कहते हैं कि मध्ययुगीन ग्रामीण समाज, जो मिडाइवल एज का जो एज का जो इंडियन सोसाइटी था पूरा, ठीक है, वो आर्थिक और जाति वर्गों के आधार पर विभाजित था, ठीक है। आर्थिक मतलब क्या, पैसों को लेकर कि कौन ज़्यादा अमीर है कौन ज़्यादा गरीब है, उसके हिसाब से वो वर्गित था, विभाजित था, और साथ साथ में जातीय व्यवस्था के आधार पर भी वो पूरा बटा हुआ था। ये इरफान हबीब का मानना है। दोस्तों थोड़ा सा मैं टॉपिक को रोककर आपको थोड़ा सा समझाऊं कि इसके अंदर में आंसर आप लिखोगे कैसे। तो अगर ये क्वेश्चन आ जाता है कि ग्रामीण समाज का इतिहास बताइए, ठीक है, या फिर मध्ययुगीन भारतीय समाज का स्वरूप बताइए क्या है, तो इसके अंदर मैं नॉर्मली थोड़ा सा डेफिनेशन दोगे कि होता क्या है। उसके बाद जितने भी मैं ये इतिहासकारों के नाम बता रहा हूँ, चाहे आपका अलबरूनी हो, कार्ल मार्क्स हो, फर्नाड हो, इरफान हबीब हो, ठीक है, उनके बारे में यहाँ पर डिस्कस करते जाओगे कि इसने ये बोला है। आपको थोड़ा सा नोट डाउन करना है अपनी कॉपी के अंदर में, मैंने ये बोला है, आप वो नोट डाउन करके रखिए, जिससे आपके एक नोट्स भी बनता चला जाएगा और आप अच्छे से उसका नंबर ला सकोगे, ठीक है। आगे मैं बात करूँ तो यहाँ पे इरफान हबीब क्या कहते हैं कि जो भारतीय समाज है वो वर्गीकृत है, बटा हुआ है, विभाजित है। विभाजित होने का रीज़न क्या बताते हैं वो कि भाई एक तो आर्थिक रीज़न है, ठीक है, आर्थिक आधार पर रीज़न है, और दूसरा रीज़न बोलते हैं कि जातीय व्यवस्था जो थी उसके आधार पर भी ये बटा हुआ है, जातीय व्यवस्था के आधार पर। तो ये दो रीज़न देकर इरफान हबीब बोलते हैं। साथ साथ में आगे आता है कि उच्च जातियां जो थी धनवान थी और उनके पास विशेष अधिकार होते थे, विशेष हैसियत होती थी उच्च जातियों के पास, जो उच्च वर्ग था उसके पास में, ठीक है, विशेष अधिकार होते थे और धनवान भी होते थे वो पहले से ही। मध्यकाल में जनजातीय मुख्यतः खाना बदोश और चारवाही वाले जो होते थे वो उन्हीं को खाना वो जनजातीय के तौर पे देखा गया। देखो एक तो जाति, एक जनजाति। जनजाति जो खाना बदोश जो पिछड़े हुए थे ना ज़्यादा, ठीक है, जो आदिवासी इलाकों में रहते थे, पिछड़े हुए थे, तो उनको जनजातियों के तौर पे देखा गया। खाना बदोश क्या होते थे, जो एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करते थे, ठीक है, समय के साथ एक जगह से दूसरी जगह गए वो। चारवाही क्या, जो अपने जानवरों के साथ में एक जगह से दूसरे इलाके में चले जाते थे, काफ़ी लंबे लंबे समय तक रहते थे, तो उन्हें चारवाही बोला गया, ठीक है, चारावाही। तो समझ में आता है। तो यहाँ पे ये दो जनजातियाँ थी जो मध्यकाल में बहुत ज़्यादा देखने के लिए हमें मिलती हैं। यहाँ पे साथ साथ में कहा जाता है कि जाति ग्रामीण सामाजिक संरचना का मूल थी। जो ग्रामीण सामाजिक संरचना ना, गांव की जो संरचना थी, ग्रामीण जो संरचना है, उसका मूल स्वरूप के तौर पे देखने के लिए मिलता है जाति व्यवस्था। अगर जाति व्यवस्था नहीं होता तो शायद गांव उस तरह का होता ही नहीं, उसकी इंपॉर्टेंस उस तरह की नहीं होती, ये भी माना जाता है इरफान हबीब के द्वारा। आगे मैं बात करूँ दोस्तों इसके अंदर में, तो आगे कहा जाता है कि जाति व्यवस्था वर्ग शोषण का आधार बनी। देखो जो शोषण व्यवस्था का आधार हुआ, जो शोषण व्यवस्था की शुरुआत हुई, शोषण किया जाने लगा, इसका सबसे बड़ा रीज़न क्या रहा, जाति व्यवस्था। अगर जाति व्यवस्था नहीं होता तो शोषण नहीं किया जाता, ठीक है। तो यहाँ पे ये भी कहा गया कि जाति व्यवस्था ही नहीं, जो जाति व्यवस्था थी कि भाई ये राजपूत है, ये चमार है, ये रा, ये पंडित है, ये ये है, जो भी है, मैं किसी को टारगेट नहीं कर रहा, I am not saying it to anyone, ठीक है, तो यहाँ पे नॉर्मली क्या था, इन जाति व्यवस्था के आधार पर ही शोषण का आधार बना, शोषण हुआ। अगर ये जाति व्यवस्था नहीं होती तो शोषण कभी होता ही नहीं, ठीक है, ये भी माना गया। साथ साथ में यहाँ पे ये कहा जाता है कि ग्रामीण समाज में बहुजातीयता बहुत ज़्यादा थी, ठीक है, मतलब बहुत जातीयता मतलब क्या, एक से ज़्यादा जातियों की वहाँ पे प्रचलन था या फिर रहते थे एक ग्रामीण समाज के अंदर में। वहाँ पे ये नहीं होता था कि सिर्फ एक जाति है तो एक ही जाति है, दूसरा जाति है तो दूसरा जाति है, ठीक है, ऐसा नहीं। वहाँ पे बहुत जाति था, वहाँ पे आपको राजपूत भी मिल रहे हैं, ब्राह्मण भी मिल रहे हैं, चमार भी मिल रहे हैं, वैश्य भी मिल रहे हैं, ठीक है, तो वहाँ पे हर तरह के चीज़ें मिल रही हैं। नॉर्मली आपने वर्ण व्यवस्था पढ़ा होगा, क्षत्रिय, ठीक है, ब्राह्मण, ठीक है, वैश्य और जो शूद्र होते हैं, तो इस तरह से चारों वर्णों में बटे हुए थे और उनके अंदर में कई सारी जातियां थी, तो वो आपको ग्रामीण समाज के अंदर में देखने के लिए मिल जाता है और यही उसकी खासियत के तौर पे जानी गई। अधर अली करके एक और इतिहासकार आते हैं, अधर अधर अली, ठीक है, अधर अली के द्वारा भी भारतीय इस ग्रामीण समाज के ऊपर में टिप्पणी की जाती है, जिसके अंदर में वो कहते हैं कि मध्य युग में जाति द्वारा निर्धारण किया गया कि कौन किसान हो सकता है। जैसे मान लो किसी को किसान का दर्जा देना है तो वो कौन निर्धारण करेगा, कैसे निर्धारण पता चलेगा कि कौन किसान है, तो जातियों द्वारा ही पता किया जाता था कि ये किसान बन सकता है या अदरवाइज नहीं बन सकता। अगर किसी और को भी खेती करने का मन है तो वो खेती नहीं कर सकता था, ये एक यहाँ पे रीज़न होता था। साथ साथ में कहा गया कि ग्रामीण संरचना में उच्च जातियों को विशेषाधिकार प्राप्त थे। जो गांव की संरचना थी, अगर आप उच्च जाति से बिलोंग करते हो तो आपके पास थोड़े से स्पेशल राइट्स हुआ करते थे जिसका आप यूज़ कर सकते थे। जमींदारों के पास मतलब सशस्त्र सैनिक होने का अधिकार होता था, वो अपने पास सैनिक रख सकते थे। जमींदार जो हुआ करते थे बड़े बड़े, वो लठमार सैनिक वैनिक अलग तरीके की चीज़ें रखा करते थे वो। नॉर्मली अगर हम बात करें आगे इसके थोड़ा सा बढ़ाएं तो ब्राह्मण, राजपूत, बनिए जैसे जो लोग होते थे, ठीक है, इनको कभी भी खेत में काम करने की जरूरत नहीं पड़ती थी, खेत में खुद स्वयं काम नहीं करते थे अपने खेतों में भी। ब्राह्मण, राजपूत, बनिए जैसे जो बड़े लोग वर्ग के लोग थे, उच्च वर्ग के लोग थे, वो काम नहीं करते थे। रीज़न इसका ये होता था कि वो अपने खेतों में काम करने के लिए दिहाड़ी मजदूर, ठीक है, या फिर बेगार, किसी को भी ऐसी पकड़ कर ले आए, ज़बरदस्ती काम करवा लिए तो बेगार, ठीक है, बिना पैसे का जिसे देते हैं उसे बेगार कहते हैं। या फिर निम्न जातियों द्वारा मजदूरी कराई जाती थी, उसको खेत को जुतवाया जाता था, ठीक है। ये अपने आप काम नहीं करते थे क्योंकि इनका एक मेंटलिटी सेट था कि यार हम तो बड़े लोग हैं, हम कैसे काम करेंगे, ये काम तो छोटे लोगों का है, निम्न वर्ग का है, वो करेंगे। तो या फिर मजदूर लेकर आते थे या बेगारों को लेकर आते थे या फिर वो जो निम्न वर्ग के लोग हैं उनको कहा जाता था करने के लिए और वो करते थे। मना करने पर आप जानते ही हो आज मतलब आपने कई सारी मूवियाँ देखी होंगी, कई सारी चीज़ें देखी होंगी जिसके अंदर में बहुत सारी प्रॉब्लम्स देखने के लिए मिलती है अगर कोई मना करता है तो, ठीक है। आगे इसके अंदर में एक और आते हैं इतिहासकार मैक्स वेबर करके, ठीक है, मैक्स मैक्स वेबर करके आते हैं। मैक्स वेबर भी यहाँ पे कहते हैं, अपनी टिप्पणी करते हैं, कहते हैं व्यवसायों की गतिशीलता में जातियों का मुख्य बाधा रहा। जो जब मतलब जो व्यवसाय चल रहा था ना, ठीक है, जितने भी बिजनेस होते थे जो भी होते थे वो अगर आगे बढ़ भी रहा है ना तो वो बढ़ नहीं पा रहा था। क्यों, रीज़न क्या था? तो जाति व्यवस्था, ठीक है, जो जाति व्यवस्था थी वो एक रीज़न के तौर पे जानी गई जहाँ पे व्यवसाय आगे बढ़ नहीं पा रहा था, ठीक है। यहाँ पे मैक्स वेबर इसके बारे में बोलते हैं। साथ साथ में यहाँ पे कहते हैं कि महाजनों का जो व्यवसाय था केवल बनिया जाति के लिए ही था, ठीक है, जो पैसे के लेन देन करना, किसी को पैसे देना उधारी पे, ये सारा जो लेन देन का कारोबार होता था बनिया को दिया गया कि आप ये करोगे, गले पे बैठोगे। पर राजस्थान के अंदर में कई जगहों पे ब्राह्मणों के हाथ में भी ये चीज़ें देखने के लिए मिली कि वो जो महाजनों का काम कर रहे हैं। जनजातियों का खेतीहर किसान में परिवर्तन होने लगे। जो जनजाति थे ना, वो बड़े बड़े जनजातियाँ जो थी, समूह थे, वो धीरे धीरे समय के साथ खेतीहर किसानों में परिवर्तित होने लगे, जंगल को कटने लगा, खेतीहर किसान बनने लगे। पर स्टार्टिंग में इरफान हबीब के द्वारा ये बोला गया था कि जातीय के आधार पर ही तय किया जाता था कि कौन किसान हो सकता है, ठीक है। अजहर अली ने बोला था, सॉरी अजहर अली ने ये पॉइंट आउट किया था कि जो भी किसान व्यक्ति होगा उसको जाति व्यवस्था ही तय करती थी कि ये किसान है या नहीं है, ठीक है। अगर आप राजपूत हो तो आप किसान के तो मतलब जमींदार तो माने जाओगे पर किसान नहीं माने जाओगे, खेती करने के लिए आपको दूसरे को ही लाना पड़ेगा, ठीक है। तो इस तरह से चीज़ें चलती थी। यहाँ पे ये पूरा टॉपिक आपका यहाँ पर ही आता है। दोनों का मतलब एक ही है, ग्रामीण समाज का इतिहास या फिर मध्ययुगीन भारतीय समाज का स्वरूप, ठीक है। दोनों में यही आंसर लिखना है आपको, एक्सप्लेन करके ट्राई करना लिखने का, जिससे आपको अच्छा नंबर मिले। आई होप सो आपको समझ में आया होगा टॉपिक। और दोस्तों ये पूरा जो MHI-06 का है इसके अंदर में पंद्रह से बीस टॉपिक करने हैं, तो सारे टॉपिक्स देखिएगा जिससे आपका जो पूरा ये बुक है वो ऑलमोस्ट क्लियर हो। और इस तरह के टॉपिक्स बनाने का रीज़न ये है कि आपका एक एक टॉपिक को मैं अच्छे से टाइम दे सकता हूँ और आपको अच्छे से समझा सकता हूँ, जिसके कारण से इस तरह के टॉपिक्स मैं आपके लिए बना रहा हूँ। अगर आपकी तरफ से कोई मेरे लिए सजेशन हो तो आप मुझे सजेस्ट कर सकते हैं। Friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.